दोस्तों, क्या आप सभी लोगों ने पिछले शार्क टैंक में नोटिस किया कि जितने भी लोगों को फंडिंग मिली, जितने भी लोगों को इन्वेस्टमेंट मिली, उनमें से अधिकतर टेक बेस्ड थे। मतलब कि उन्होंने अपने बिज़नेस को ग्रो करने के लिए टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया था। अधिकतर लोगों ने एप्लीकेशन के ज़रिए अपने बिज़नेस की ग्रोथ की। जी हाँ दोस्तों, अगर आज के दिन आप कोई बिज़नेस कर रहे हैं और आपका बिज़नेस की एप्लीकेशन नहीं है, मतलब कि फ्यूचर में आपके ग्रोथ के चांसेस कम है, और साथ ही साथ जब आप अपने बिज़नेस के लिए फंडिंग लेने जाएँगे या फिर आप अपने बिज़नेस को कहीं पिच करेंगे तो आपके बिज़नेस को वैल्यू भी कम मिलेगी। इसीलिए हर एक बिज़नेस का Mobile app होना बहुत जरूरी है। लेकिन बहुत सारे small and medium enterprises cost की वजह से, जो इनिशियल इन्वेस्टमेंट आती है उसकी वजह से अपने बिज़नेस के लिए Mobile app डेवलप नहीं करा पाते। जी हाँ दोस्तों, तो आज का ये वीडियो आप सभी लोगों के लिए खुशखबरी भी है और साथ ही साथ एक ऐसी Business Opportunity है जहाँ पर आप मात्र एक हजार रुपए में, जी हाँ दोस्तों, मात्र एक हजार रुपए में अपने घर से एक ऐसा बिज़नेस start करेंगे जो आपको एक बार नहीं बल्कि हर महीने एक बहुत अच्छी इनकम कमा कर देने वाला है। जी हाँ दोस्तों, मैं हूँ doctor Ashish Aggarwal, founder of franchise Batao, और आप सभी देख रहे हैं Franchise Batao. और आज की इस वीडियो में हम आपसे बात करने वाले हैं एक ऐसी शानदार Business Opportunity की जो आपके घर से शुरू हो जाती है, सिर्फ एक हजार रुपए में शुरू हो जाती है और साथ ही साथ यहां पर आपको सीखने को भी बहुत कुछ मिलता है। तो क्या आप तैयार हैं इस बिज़नेस के लिए? तो आइए जानते हैं क्या ये बिज़नेस और किस तरीके से आप इस बिज़नेस को कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये जो बिज़नेस है, ये बिज़नेस है मोबाइल एप्लीकेशन का। जी हाँ फ्रेंड्स, आज के दिन हर बिज़नेस को अपने बिज़नेस की ग्रोथ के लिए मोबाइल एप्लीकेशन की जरूरत होती है, लेकिन वो सिर्फ कॉस्टिंग की वजह से इन एप्लीकेशन को डेवलप नहीं करा पाते हैं। तो Mobile app bnao आपके लिए एक opportunity लेकर आया है कि आप डेली के चाय के दाम में, जी हाँ दोस्तों, डेली की एक कप चाय की कॉस्ट में आप अपना मोबाइल एप्लीकेशन बनवा सकते हो। दोस्तों, मैं उस महंगी वाली चाय की बात नहीं कर रहा जिसके चर्चे आजकल बहुत हैं, बल्कि मैं आपके लिए उस सस्ती वाली चाय की बात कर रहा हूं जो आपके घर के पास टपरी पे मिलती है। सिर्फ डेली की चाय की कॉस्ट में भी आप इस मोबाइल एप्लीकेशन को बनवा सकते हैं। और सबसे खास बात क्या है जो मैं आपको बताना चाहूंगा इस मोबाइल एप्लीकेशन की, कि Mobile app bnao आपसे डेली पेमेंट भी लेता है और साथ ही साथ आप मंथली पेमेंट भी दे सकते हैं। मतलब कि आप चाहते हैं कि मैं डेली बेसिस पर पेमेंट करता रहूं और मेरा मोबाइल एप्लीकेशन चलता रहे, तो यह भी पॉसिबल है। और अगर आप चाहते हैं कि मैं मंथली पेमेंट करता रहूं और मेरा मोबाइल एप्लीकेशन चलता रहे, तो यह भी पॉसिबल है। और ये कितने मिनिमम कॉस्ट पे मैं आपको बताना चाहूंगा कि हजार रुपए से एप्लीकेशन start हो जाता है। बहुत सारे अलग-अलग एप्लीकेशन से आपको कौन सा एप्लीकेशन चाहिए, आपका बिज़नेस कहां सूट करता है, उसके बेसिस पर प्राइसिंग डिसाइड होगी। लेकिन मात्र हजार रुपए महीने से ये एप्लीकेशन start हो जाते हैं। तो आइए जानते हैं कि यहां पर कौन-कौन से वो बिज़नेस हैं जिनके लिए Mobile app bnao एक बेहतरीन opportunity लेकर आया है। जी हां दोस्तों, यहां पर सबसे पहले तो आप किसी भी प्रोडक्ट में डील कर रहे हैं तो अपनी प्रोडक्ट को ऑनलाइन सेल करने के लिए आप Mobile app bnao के जरिए ई कॉमर्स एप्लीकेशन डेवलपमेंट करवा सकते हैं। साथ ही साथ दोस्तों, अगर आप ये चाहते हैं कि मैं एक सुपर वेंडर ऐप डेवलप करवाऊं, मतलब कि आप जो बेच रहे हैं वो तो बेच रहे हैं, लेकिन आप बहुत सारे अलग-अलग डीलर्स का, बहुत सारे अलग-अलग ट्रेडर्स को भी अपनी ही एप्लीकेशन के जरिए इस सर्विस प्रोवाइड करना चाहते हैं। जैसे कि अमेजन है, फ्लिपकार्ट है, मीशो है, ये सब लोग क्या कर रहे हैं, इन सब लोगों ने एक एग्रीगेटर प्लेटफॉर्म बना लिया है जहां पर अलग-अलग, अ, जो शॉपकीपर्स होते हैं, जो ट्रेडर्स होते हैं, वो इनके मोबाइल एप्लीकेशन के ऊपर अपने बिज़नेस को लिस्ट कर देते हैं और इनके जरिए सेलिंग कर रहे होते हैं। तो आप भी ऐसा एप्लीकेशन बहुत ही बेयर मिनिमम कॉस्ट में Mobile app bnao के साथ डेवलप करवा सकते हैं। अगर आप रेस्टोरेंट चला रहे हैं तो रेस्टोरेंट ऐप भी बना सकते हैं और साथ-साथ अगर आप चाहते हैं कि रेस्टोरेंट मल्टी वेंडर ऐप हो, मतलब multiple restaurants under one application आ जाए, तो ये भी पॉसिबल है विद Mobile app bnao। साथ ही साथ दोस्तों, आप लोगों ने देखा होगा कि आज के दिन सब्सक्रिप्शन बेस्ड एप्लीकेशन की बड़ी डिमांड है। अगर आपको डेयरी प्रोडक्ट ले रहे हैं या कोई टिफिन ले रहे हैं कहीं से, तो आपको सब्सक्रिप्शन बेस्ड एप्लीकेशन चाहिए होते हैं, जहां पर एक बार आपने सब्सक्राइब कर लिया, मंथली आपके अकाउंट से पैसे डिडक्ट होते रहेंगे और आपको डेली बेसिस पर सर्विसेज मिलती रहेंगी। जैसे आपको अंडे लेने डेली लेना है, दूध लेना है डेली लेना है, ब्रेड लेना है डेली लेना है, टिफिन आना है डेली आना है, ये डेली की सर्विसेज है, नारियल पानी आना है डेली आना है। अगर आपको कोई डेली सर्विसेज चाहिए तो आप सब्सक्रिप्शन बेस्ड के ऊपर भी ऐसे एप्लीकेशन डेवलप करवा सकते हैं, जहां पर आपके कंज्यूमर को एक बार आना है, एक बार अपनी रिक्वायरमेंट सेट कर देनी है, अपनी पेमेंट को सेट कर देनी है और उसके बाद आपके पास डेली जो भी सर्विस या फिर प्रोडक्ट आपने डिमांड किया है वो आता रहेगा। और दोस्तों लास्टली मैं आपको बताना चाहूंगा कि आप Mobile app के जरिए अगर आप कोई सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं तो सर्विस ऐप भी डिजाइन करवा सकते हैं। मतलब कि मोर और लेस हर तरीके के बिज़नेस के लिए एक एप्लीकेशन है Mobile app bnao के पास। अधिक जानकारी के लिए आपको डिस्क्रिप्शन में जो नंबर दिया गया है वहां पर आप कॉल कर सकते हैं। तो दोस्तों ये तो डिटेल मैंने आपको बताई कि आप किस-किस तरह के मोबाइल एप्लीकेशन डेवलप करवा सकते हैं। तो दोस्तों Mobile app bnao से ही क्यों करवाएं? दोस्तों Mobile app bnao से करवाने का सबसे पहला फायदा कि यहां से सस्ता आपको शायद ही कहीं मिलेगा। दूसरा दोस्तों, यहां पर आपको वन टाइम कॉस्ट नहीं देनी, लाखों रुपए एक बार में नहीं देना है, आपको हजार रुपए प्लस जीएसटी से ये एप्लीकेशन मिलनी शुरू हो जाती है। मतलब कि बहुत ही कम कीमत में आपका बिज़नेस ग्रो होना शुरू हो गया है। आपके बिज़नेस की एक मोबाइल एप्लीकेशन बनकर गूगल प्ले स्टोर पर आ गई है। इसके अलावा दोस्तों, चूंकि Mobile app bnao के पास डेडिकेटेड टीम है, इजी टू यूज ये मोबाइल एप्लीकेशन होती है, आपको बहुत ही जल्दी फास्ट डिलीवरी हो जाती है एप्लीकेशन की। आपको एप्लीकेशन यूज करने के लिए बहुत ज्यादा समय नहीं लगाना पड़ता है, कंपनी की तरफ से आपको ट्रेनिंग भी मिलती है और साथ ही साथ ये सारे एप्लीकेशंस इजी टू यूज होते हैं। आपके लिए ये मोबाइल एप्लीकेशन बिज़नेस को बढ़ाने के लिए एक वरदान साबित हो सकती है। मतलब कि अगर आप कोई बिज़नेस कर रहे हैं तो आप बिल्कुल पीनट्स में अपने बिज़नेस के लिए एक मोबाइल एप्लीकेशन बनवा सकते हैं। इसके अलावा आपको क्या लगता है कि आपके बिज़नेस में अगर मोबाइल एप्लीकेशन होगी तो क्या फायदे होंगे उसके, मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो दोस्तों ये तो मैंने आपको फायदे बताए एप्लीकेशन बनवाने के। अब यहां पर आपके लिए Business Opportunity क्या है?
यहां पर आपको क्या बिज़नेस मिल रहा है दोस्तों? आपको कंपनी दे रही है Franchise Opportunity मात्र 1000 प्लस जीएसटी में। जी हां दोस्तों, 1000 प्लस जीएसटी के मंथली सब्सक्रिप्शन पर आप भी Mobile app bnao के Franchise पार्टनर बन सकते हैं। और यहां पर आपको क्या-क्या मिलता है जान लेते हैं। तो सबसे पहला फायदा तो आपको एक Business Opportunity मिलती है, एक इतनी बड़ी Business Opportunity मिलती है जिसके लिए आपके पास पूरी India है। आप आसानी से कहीं पर भी मोबाइल एप्लीकेशन सेल करके एक अच्छी कमीशन कमा सकते हो। कमीशन की भी आगे बात करेंगे कि आपकी इनकम क्या होगी, लेकिन पहले ये जान लेते हैं कि यहां पर आपके फायदे क्या हैं। सबसे पहला तो यहां पर आपको मल्टीपल प्रोडक्ट्स हैं, multiple type of mobile applications हैं जिनको आप सेल कर सकते हो। दूसरा, आपको एक क्लाउड बेस्ड सर्वर मिलता है, आपको ऑनलाइन ट्रेनिंग मिलती है, आपको डिजिटल मार्केटिंग सपोर्ट मिलता है कि किस तरीके से आप अधिक से अधिक एप्लीकेशन सेल कर सके और अधिक से अधिक प्रॉफिट अर्न कर सके। आपके पास अगर कोई भी टेक्निकल नॉलेज नहीं है तब भी आप आसानी से Mobile app bnao के जरिए Mobile app को डेवलप कर पाएंगे। और साथ ही साथ आपके लिए एक स्पेसिफिक एप्लीकेशन कंपनी की तरफ से मिलती है जिसके लिए कि आप जो Franchise फीस दे रहे हैं वो उसी में इंक्लूड है, मतलब आपको अलग से कोई पेमेंट नहीं करनी है। आपको 1000 प्लस जीएसटी जो आप कंपनी को हर महीने दे रहे हैं उसी के अंदर ये मोबाइल एप्लीकेशन आपके लिए फ्री है। मतलब आपका अगर कोई एग्जिस्टिंग बिज़नेस है पहले से तो उसको भी आप प्रमोट कर सकते हैं, अपने बिज़नेस की ग्रोथ कर सकते हैं और लोगों की बिज़नेस को ग्रोथ करवाकर आप एक अच्छी इनकम जनरेट कर सकते हैं। दोस्तों, ये जो कंपनी है Mobile app bnao, ये फरीदाबाद बेस्ड एक कंपनी है और आज तक हजारों लोगों को मोबाइल एप्लीकेशन के जरिए उनके बिज़नेस को ग्रोथ करने में हेल्प कर चुकी है। आप इनकी अधिक डिटेल्स के लिए इनकी वेबसाइट को चेक कर सकते हैं, आप डायरेक्टली कंपनी के दिए गए नंबर पर बातचीत कर सकते हैं, उनके ऑफिस में जाकर विजिट कर सकते हैं और आप वहां से इस मोबाइल एप्लीकेशन को परचेज कर सकते हैं। यहां पर कॉस्टिंग कम है, इसीलिए आपका रिस्क भी बहुत ही मिनिमाइज्ड है। नाउ हम बात कर लेते हैं आपकी प्रॉफिटेबिलिटी की कि कितना कमा लोगे जब आप मात्र 1000 प्लस जीएसटी में जुड़ जाओगे Mobile app bnao के साथ। ऐसे बहुत सारी अलग-अलग कंपनियां हो सकती हैं, आप चाहे तो अपनी खुद की कंपनी डेवलप कर सकते हैं, लेकिन जब आप अपनी खुद की कंपनी डेवलप करेंगे बहुत सारे अलग-अलग खर्चे, ओवरहेड खर्चे, स्टाफ सैलरी, बिजली का bill, rent and all those. लेकिन यहां पर ऐसा कुछ भी नहीं है। यहां पर आप टेंशन फ्री होकर आप अपने घर से काम कर सकते हैं, जिसके लिए कि आपको कंपनी पूरा पूरा सपोर्ट कर रही है। आप थोड़ा सा खर्चा करिए मार्केटिंग के ऊपर, जैसे कि आप गूगल एड, फेसबुक एड चला सकते हैं, अपनी नेचुरल मार्केट को कवर करिए, उसके जरिए आपको बहुत सारा बिज़नेस आ जाएगा और जो भी बिज़नेस आएगा उस पर आपको क्या प्रॉफिट आएगा, आइए फटाफट से समझ लेते हैं आपका प्रॉफिट मार्जिन क्या है। जो भी पहले महीने का सब्सक्रिप्शन कंपनी को आता है, जैसे सपोज करिए 1000 प्लस जीएसटी आया, जीएसटी चला जाएगा गवर्नमेंट को, 1000 रुपए में से 100 रुपए फॉर डेवलपमेंट कंपनी रखेगी और बाकी पूरा का पूरा पैसा आपको मिल जाएगा। मतलब एक तरीके से हम ये कह सकते हैं कि पहले महीने की पूरी इनकम कंपनी की तरफ से आपको मिल गई। ये तो वन टाइम की इनकम हुई, लेकिन इसके अलावा आप जितने भी लोगों को जोड़ेंगे, जितने भी लोगों को आप जोड़ेंगे, हर महीने वो पे करेंगे।
तो हर महीने कंपनी की तरफ से एक फिक्स परसेंटेज आपको आता रहेगा। मतलब कि ना कि सिर्फ यहां पर आपको वन टाइम इनकम मिल रही है, बल्कि रेकरिंग इनकम मिल रही है। और रेकरिंग इनकम का जादू क्या होता है, आइए मैं आपको बता देता हूं। जैसे कि सपोज करिए कि आपने सारे एप्लीकेशन हजार वाले ही बेचे, आप महंगे भी बेच सकते हो, लेकिन मैं एक एग्जांपल ले लेता हूं कि आपने सारे एप्लीकेशन एक हजार वाले ही बेचे और एक साल आपने मेहनत की, हर महीने के केवल बीस एप्लीकेशन ही बेचे, हम कम मान लेते हैं, हर महीने के बीस एप्लीकेशन बेचोगे तो पहली तो बीस हजार की इनकम वो आ गई जो हर महीने आनी है। मतलब कि आपने लगाया क्या, महीने का हजार रुपए, जिसके बदले आपको एप्लीकेशन भी मिल रही है, ट्रेनिंग भी मिल रही है, डिजिटल मार्केटिंग ट्रेनिंग भी मिल रही है, कंपनी सपोर्ट भी मिल रहा है, हर चीज मिल रहा है, और साथ साथ में आपको बीस हजार रुपए की इनकम भी आ गई। इस इनकम को छोड़ दीजिए, अब आपने पूरे साल काम किया, पूरे साल में आपने बारह महीने में बीस एप्लीकेशन हर महीने की अगर आपने बेची तो दो सौ चालीस एप्लीकेशन आपने टोटल बेची। अब यहां पर मैं मान लेता हूं कि कंपनी हजार रुपए में से मात्र दस परसेंट ही आपको देती है, मतलब सौ रुपए एक क्लाइंट से आपको हर महीने आ रहा है। दो सौ चालीस क्लाइंट हो गए आपके बारह महीने के बाद, दो सौ चालीस इंटू सौ करिए, दो सौ चालीस इंटू सौ करेंगे तो चौबीस हजार रुपए पर महीने आपको तब तक आता रहेगा जब तक इनकी मोबाइल एप्लीकेशन चलती रहेंगी, और यह पैसा हर महीने बढ़ता रहेगा, क्योंकि आप मोबाइल एप्लीकेशन बनवाना तो बंद नहीं कर दोगे। मतलब कि आम के आम और गुठलियों के दाम, आपको जो वन टाइम इनकम आई वो तो आ ही रही है, और जो रेकरिंग इनकम है वो हर महीने आ रही है। तो आपके लिए एक अच्छी Business Opportunity हो सकती है Mobile app bnao. लेकिन मैं फिर भी कहूंगा कि आप कोई भी बिज़नेस लें, आप खुद सोच विचार करके, अच्छे से देखभाल करके, जांच पड़ताल करके ले। हमें जितनी भी जानकारी मिलती है कंपनी की तरफ से, जो हमें इंफॉर्मेशन होती है, हम सारी इंफॉर्मेशन आप तक लेकर आते हैं। और ऐसी ही इंफॉर्मेशन के लिए, ऐसे ही बिज़नेस की जानकारी के लिए आप देखते रहिए Franchise Batao, क्योंकि Franchise Batao पर हम आपके लिए नई नई Business अपॉर्चुनिटीज रेगुलर लेकर आते हैं, ब्रांड की लेकर आते हैं, अलग अलग कंपनी के लेकर आते हैं। जी हाँ दोस्तों, इसके अलावा अगर आप कोई और भी बिज़नेस करने में इंटरेस्टेड हैं तो हमसे संपर्क कर सकते हैं। इसके अलावा एक आपको जानकारी दे दूं कि ग्यारह जून दो हज़ार तेईस को वडोदरा, जी हाँ दोस्तों, वडोदरा गुजरात में होने जा रहा है पहली बार Franchise एंड लीजिंग एक्सपो, जहां पर आपको Franchise भी मिलेगी और बड़े-बड़े ब्रांड के साथ अपनी प्रॉपर्टी को अटैच करने का भी मौका मिलेगा। देखते रहिए Franchise Batao. मैं हूं Ashish Aggarwal, आपका अपना बिज़नेस दोस्त। जय हिंद, जय भारत।